किसान साथियों नमस्कार आप सब का हार्दिक स्वागत हैं अमेजिंग किसान चैनल में निमाटोड जी हाँ आज हम फिर बात करेंगे अमरूद की उस बिमारीगी जिससे बहुत किसान परेशान है और ये एक कैंसर की तरह बिमारी है जो बाग के बाग उजाड़ कर रख देती है किसान साथियों कुछ समय पहले तक निमाटोड का कोई इलाज नहीं था लेकिन एक दवाई आई वेलम प्राइम जिसका किसानों ने बहुत ही अच्छी तरह उपयोग किया और वो काफी हद तक इसको रोकने में कामियाब रही जो मुझे इनपुट मिलती है किसानों से उसके अनुसार लगभग 80% से 90% तक लोगों को इसमें सफलता मिले आज हम एक ऐसी ही और दवाई की बात करेंगे और उसका वेग्यनिक परमान भी देंगे कि किस प्रकार एक किसान ने इस नई दवाई का परियोग किया और इस दवाई के बारे में हमने आपको अपनी पहली वीडियो में हम आपको मिलवाते हैं एक किसान से जिनका नाम है कैलास मदारिया कैलास मदारिया जी मद्यपरदेश के रहने वाले हैं और इनका फोन नंबर मैं आपको वीडियो पर दे रहा हूं जो मैंने इन से पूछ कर डाला है अगर आपको इस बात की सत्यता की जाच करनी है तो आप इनके फार्म पर जाईए इनके पोधों को देखिए किसान साथियो इन्होंने लगबग चार साल पहले वी एनार भीही के एक हजार पेड़ लगाए यह रायपूर से वी एनार भीही अम्रूद लाए थे उनकी नर्शरी से वो पोध लगाई और पोधे पड़े अच्छे चल पड़े किसान साथियों दो साल बाद इनके खेत में एक बीमारी आई आईए वो बीमारी क्या है इनके मुक्सिरी से ही हम सुनते है नमस्कार हमारी किसान भाईयों मेरा वी एनार भीही वन किलो केजी का प्लान्ट लगा हुआ है वी एनार का इसके अंदर निमोटेड आ गया है यह निमोटेड इसके पूरा पेड है जो पीला पड़ने लगा है लाल पत्या वो उपर से सुखने लग गया है मैंने इसके अंदर वेलम प्राइम नेमिर सो यह तीन चार प्रकार की दवया डाली है लेकिन इनसे मेरे को कोई भी संतुष्ट नहीं हुई है और जो पोदा है उसमें बिल्कुर सुधार तो नहीं दिख रहा है अब लाया हूं मैं एहमदावास से हमारे एक दोस्त ने बताया था कि एक बार वो डाल के देख लो एहमदावास में लाया हूं निमिर सकरके वो मैं पांच लिटर लाया था एक हजार प्लान्ट में मैंने उसका उपयोग किया है आजी अब पता जलता है उससे क्या होता है कि कुछ सुदार आता है या नहीं आता है किसान साथियों अभी आपने देखा कि इनके पोधों की यह हालत कैसे हुई इन्होंने स्वेम बताया कि मैंने इन में दो दवाईयों का प्रियोग किया वैलम प्राइम और नीमिट्स जो अदामा की आती है और जो मेरी पुस्तक नीमा टोड़ पर है उसके भाग तीन बे मैंने इसका जिक्र भी किया कोई बात नहीं जरूरी नहीं है कि कोई भी दवाई सो परतिसत सक्सिस्फुल है अब इन्होंने क्या किया जब यह परिसान हो गए और इन्हें दीखने लगा कि इनका बाग खतम हो रहा है तो किसी भाई ने इनको बताया कि एहमदावाद में एक बायोटेक की लैब है और वो एक दवाई बनाते हैं जिसका नाम है निस्टोड जी हां निस्टोड किसान साथियो जब इनको लगा कि पेड़ तो मर ही रहे हैं मैं इसको भी ट्राई कर लेता हूँ यह पहुँचे एहमदावाद और इन्होंने निस्टोड लिया और उसको एपलाई किया अब मैं यह बताता हूँ कि इन्होंने इस दवाई की कित्री मात्रा डाली इन्होंने वहां से पांच लिटर निस्टोड लाए पांच लिटर की कोस्ट उनकी लगभग 4500 रुपए आती है उस दवाई को इन्होंने 1000 लिटर पानी में घोला जो पांच लिटर दवाई थी और उसको परतेक पोधे में उसके आसपास पहले नमी बनाई और परतेक पोधे की किप से उसमें पानी दिया और पानी देने से वो दवाई की मात्रा पूरी तरह जड़ों तक चली गई किसान साथियो इसका इन्हें चमतकारिक परिणाम मिला इनके पोधे फिर से हरे भरे होने लगे और इसके परिणाम सुरूप इन्होंने मुझे एक वीडियो बेजी यह मेरा बगीचा है वी एनार भी का इसके अंदर अभी दो साल पहले निमोटेर आ गया था बहुत ही ज़्यादा कंडिशन बिगड़ गई थी और सुद्रन का कोई नामी नहीं था इसके अंदर हमने वेलम प्राइम डाला कोई फरक नहीं पड़ा निमोटो बाक से डाला उससे कोई फरक नहीं पड़ा फिर हमको एक इमदावाद कंपनी का पता चला वहाँ पे गए थे वहीं से हम एक प्रोजेक्ट लाए मेरे पास एक हजार पोदे हैं एक हजार पोदे में मैंने चार बीगे के बगीचे में पांच लिटर दवे डाली मानो कि कोई जादू सा हो गया और एक महिने के अंदर उसकी कंडिशन एक टाप बन गई है और आज आप देख रहे हो इतनी अच्छी कंडिशन हो गई है कि एक नंबर कंडिशन पर है कि दवई का नाम कि निश्टोड करके नाम करके आती है और बहतरीन रिजल्ट है मैं कोई कि दवई कंपनी से नहीं हूं और ना ही मेरे को किस दवई कंपनी से कोई मतलब है कि मेरे को जिस चीज से फाइदा हुआ कि मैं वह चीज अभी सब किसान भाईयों को बता रहा हूं और जिस किसी भाई को निमोटेट की सिकाय थे वह दूसरा प्रोजेक्ट अपनाने की बज़ाए यह प्रोजेक्ट अपना है इससे आपका बहुत ही बहतरिन रेजल्ट आएगा बहूत ही पहाई बहुत ही बह्तरिन और दे बनेंगे किसान साथियो अभी आपने देखा कि दवाई लगाने के बाद इसका क्या रिजल्ट हुआ सभी पोदे चल पड़े और सभी पोदे सोच्थ हो गए मैं आपको ये बात क्यों बता रहा हूं कि इसका प्रमान दे रहा हूं कि एक नई दवाई आई है जिसके बारे में मैंने पहले यी वीडियो में भी आपके जिक्र किया था और एक किसान के पोदे सही विये थे वो बताया था ये हैं दूसरे किसान इन्होंने इस दवाई का प्रियोग किया और ये दवाई वेलम प्राइम से लगबग असी परसीशत सस्ती है। आप देखें वेलम प्राइम आठ हजार रुपे लिटर आती है और ये आपकी दवाई जो है 930 रुपे लिटर है। निर्ने आपको लेना है अगर आपको लग गया तो इस दवाई को अवश्या किसी दवाई का परचार नहीं है। वेलम प्राइम का भी मैंने दिखाया और इसका भी दिखा रहा हूँ। इसलिए ये निर्ने आपको लेना है। किसान साथियों ये जो हमने दवाई दी है अब हमें ये दवाई क्या हमेशा के लिए निमाटोड से छुटकारा हो गया या हमें ये दवाई दुबारा देनी पड़ेगी। अगर दुबारा देनी पड़ेगी तो कब देनी पड़ेगी और कितनी मातरा में देनी पड़ेगी। यानि के हमें अगर परतेक वर्स देनी है या छे महिने में देनी है तो कितनी मातरा देनी पड़ेगी और नहीं देनी है आईए उनसे सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं तो यह सुनने के बाद कुछ फार्मर की क्वेस्टन आये कि वो लोग दूसरी सब दवाईय डाल रहे हैं तो उसकी सामने निश्टोर का अगरां कंपरेजन करें तो निश्टोर की असर देने के बाद सोईल में देने के बाद कितने टाइम कट रहेगी तो उसमें किसान साथियों यह है कि आपकी स्वाइल की जो कंडिक्शन है अगर ज्यादा सेंडी सोईल तो जल्दी लीच आउट हो जाएगा फिर निश्टोर नहीं कोई भी केमिकल या तो फर्टिलाइजर पकड़िये तो जल्दी लीच आउट हो जाएगा तो उसको बार- तो उसके इसाब से उसको बार-बार देरा नहीं पड़ेगा उसकी असर लॉंग तक रही और निमेटोर के साथ सामने फाइट करेगा एक फार्मर एक से पहलाजवाई मदारिया करके उनसे हमारी कल बात हुई उन्होंने एक साल पहले निश्टोर का यूज किया था और कल ब आगर निमेटोर का इंफरेक्शन नहीं है या तो चला गया तो आप साल में 1-2 बार इसका रिपीट यूज कर सकते हो और निमेटोर ना आए उसके हिसाब से एक से दो बार इसका यूज करेगाары हमारे यहां पर अनर का प्लांटेशन ज्यादा है कई ममर इन इस फिल्में न दूसरा डोस देते हैं जब फ्रूट लगने शुरू होते हैं तब तीसरा डोस देते हैं फ्लावर जब फ्रूट हार्वेस्टिंग होने वाले हैं उससे एक से डेढ़ मिनार पहलें क्योंकि तब प्लांट को ज्यादा तो उस ताइम अगर निमेटोड का इंफेक्शन लग गया तो यह सब प्रॉब्लम आएगे तो निमेटोड का इंफेक्शन ना लगे या तो लगा हुआ है तो उसको कंट्रोल करने के लिए हमको जो थर्स्टेजे अनार में हार्वेस्टिंग का उससे देड मीने पहले मिश्टोड का यूज़ करवाते हैं और फार्मर जो किसरा डोस तब देते हैं तो उसकी पॉलेटी फूट की साइज से सब मेंटन रहते हैं तो उसी हिसाब से अमरूद में भी जो फार्मर के यहां पर निमेटोड का इंफेक्शन है वो उसके हिसाब से उसका डोस फाइनल करके एक सिग्डिल सेट करके अभी आपने तुसार भाई को सुना और उन्होंने ये सची बात बताई कि अमरूद के उनके पास अभी तक बहुत ज़्यादे किसान नहीं हैं कि वो अनार की निमा टोड के बारे में बहुत कुछ जानते हैं और जो उन्होंने किया वो आप सब को बताया इसी को आधार बन इसी के साथ विदा लेता हूं धन्यवाद नमस्कार जै हिंद जै भारत